हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल द ग्रामर गुरु। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे ROBERT BROWNING द्वारा कंपोज किया गया dramatic monologue my last duchess Ferrara. इस पोइम में हम इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, यानी कि पोइम से संबंधित जितने भी पॉइंट्स हैं उनको, इसकी बैकग्राउंड को और इसके बाद लाइन टू लाइन एक्सप्लेन को पढ़ेंगे, क्योंकि ये पोइम आपके एल टी एग्जाम के लिए लगी हुई है, तो इसमें पोइम से संबंधित ही प्रश्न आएँगे, ना कि ब्राउनिंग की बायोग्राफी से। बायोग्राफी से भी प्रश्न आते हैं तो बाद में पढ़ लेंगे, लेकिन बायोग्राफी से प्रश्न जहाँ तक है नहीं पूछे जाते हैं, क्योंकि पिछले पेपर में, पिछले जो एग्जाम हुआ था उसमें तो नहीं पूछे गए थे। तो हमें इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ लेते हैं। The poem is a dramatic monologue. Dramatic monologue क्या होता है? जिसमें एक ही व्यक्ति जो है डायलॉग को बोलता है और इनर कॉन्फ्लिक्ट को दर्शाता है। ये पोइम जो है ड्यूक ऑफ फेरारा के द्वारा बोली गई है, यानी कि ड्यूक ऑफ फेरारा इसमें स्पीकर है। जब पोइम जो है 1840 और 1841 के बीच में लिखी गई है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भली ना हो, लेकिन आपको ये जरूर याद रखना है कि पोइम 1845 में पब्लिश हुई। तो पोइम का, किसी भी पोइम का पब्लिकेशन, किसी भी वर्क का पब्लिकेशन आपको याद रखना पड़ेगा, और ये भी याद रखना पड़ेगा ये पोइम किसमें पब्लिश हुई। तो इनका ड्रामेटिक रोमांसेस नाम का एक वॉल्यूम, पोइटिक वॉल्यूम है जो कि 1845 में पब्लिश हुआ, इसी में ये पोइम पहली बार पब्लिश हुई। अगला पॉइंट है जो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है कि जो पोइम ड्रामेटिक रोमांस में पहली बार पब्लिश हुई तो उस समय इस पोइम का नाम जो था वो माई लास्ट डचेस फेरारा ना होकर के इसका टाइटल जो था वो इटली था। तो इटली नामक टाइटल से ये पोइम वहाँ पब्लिश हुई। पोइम जो है 28 हीरो कपलेट्स में डिवाइडेड है, इसका मतलब हुआ 56 लाइंस हैं जो कि आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी गई हैं। आयम्बिक पेंटामीटर होता है जिसमें unstressed syllable followed by stress, यानी कि पहला सिलेबल अनस्ट्रेस होता है, दूसरा सिलेबल स्ट्रेस्ड होता है। इन दोनों के कॉम्बिनेशन को बोलते हैं, इनका दोनों का कॉम्बिनेशन एक फीट होता है और ऐसे फीट को आयम बोलते हैं, ऐसे ही 5 फीट को पेंटामीटर बोलते हैं। समझ गए होंगे। और ये जो कपलेट है वो एंड स्टॉप नहीं है बल्कि एंजम्बमेंट है। तो एंड स्टॉप और एंजम्बमेंट में क्या होता है, देखिए क्या है, इस एग्जाम्पल को देखते हैं। That piece of wonder now Fra Pandolfo's hand worked वर्ड बिजली आर डे, तो यहाँ पर ये लाइन जो है इसकी लाइन इस लाइन पर चढ़ गई है आकर के, इस लाइन पर कूद गई है, जबकि यहाँ समाप्त इसका अर्थ नहीं हो रहा है बल्कि यहाँ पर समाप्त हो रहा है। तो इसको बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे, एंजम्बमेंट, यानी कि एंजम्बमेंट माने कूदना, स्ट्राइडिंग ओवर यानी जंप लगाना। ठीक, अगला पॉइंट पढ़ते हैं। क्रिटिक रहे हैं डब्ल्यू एल फेल्प्स, उन्होंने इस लाइन को then all smile stop together, उसकी मुस्कुराहट तब हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो गई, रुक गई। तो यहाँ कहना चाह रहा है कि ड्यूक ने अपनी जो डचेस है उसको अपने व्यक्तियों के द्वारा कत्ल करने का आदेश दिया था, I gave command, कत्ल करने का आदेश दिया था और उसकी मुस्कुराहट हमेशा हमेशा के लिए रुक गई। तो इस वर्ड्स को इन्होंने क्या कहा है, a tragedy in five words. तो प्रश्न पूछा सकता था कि इस लाइन को ट्रेजेडी इन फाइव वर्ड्स किसने कहा है, ये प्रश्न आ सकता है। अगली बात, ब्राउनिंग ने ये स्टोरी जो है जब इटली गए थे, इटली की यात्रा के दौरान इन्होंने इस कहानी को सुना था और फिर उसको इमेजिनरी रूप दे करके ये ड्रामेटिक मोनोलॉग लिखा। इसमें हिस्टोरिकल फैक्ट क्या है कि फेरारा जो है एक ड्यूकडम था इटली में मिडिल एज में, यानी कि रेनेसांस पीरियड में। तो उस समय कहानी है फरारा के फिफ्थ ड्यूक की, जिसका नाम था अल्फांसो सेकंड डी एस्टे, जो कि 25 वर्ष की आयु में लुक्रेजिया से शादी करता है, लुक्रेजिया डी कैसिमो डी मेडिसी, जो कि 14 वर्ष की होती है। तो ये दो नाम आपको याद रखने हैं। कौन कौन से दो नाम याद रखने हैं? एक रखना है अल्फांसो सेकंड डी एस्टे और दूसरा लुक्रेजिया। लुक्रेजिया पुत्री होती है कॉसिमो फर्स्ट डी मेडिसी, जो कि टस्कनी के ग्रैंड ड्यूक होते हैं। अगली बात, अब हम इस पोइम का लाइन टू लाइन एक्सप्लेन करते हैं। देखिए ये पोइम यहाँ से शुरू होती है। पहली लाइन कैसे क्या दर्शाती है उसको बताएं। जब ड्यूक ऑफ फेरारा भाई अपनी डचेस का कत्ल करवा देते हैं तो विदुर हो जाते हैं, तो विदुर होते हैं, विडोअर होते हैं, तो वह दोबारा शादी करना चाहते हैं, यानी कि रीमैरिज करना चाहते हैं, दोबारा शादी करना चाहते हैं। तो पड़ोस के राज्य का एक काउंट होता है, सामंत होता है, वो अपनी पुत्री के विवाह का प्रस्ताव इनके पास भेजता है और एक मैसेंजर प्रस्ताव लेके आता है। तो उस मैसेंजर को ड्यूक ऑफ फेरारा अपने ऊपर के चैम्बर में ले जाते हैं और उस मैसेंजर को अपनी जो लेट डचेस होती है, लास्ट डचेस होती है, उसके चित्र को जो कि दीवार पे बना हुआ होता है खड़ी अवस्था में, उसको दिखाते हुए कहते हैं कि यहीं से लाइन पोइम शुरू होती है इसी पॉइंट से, that is my last duchess painted on the wall. ये मेरी पूर्व डचेस का चित्र जो है इस दीवार पर बना हुआ है। Looking as if she were alive, ऐसे लग रही है जैसे कि वो सजीव हो, जीवित हो। ऐसा लग रहा है जैसे ये चित्र अभी अभी बोल पड़ेगा। I call that piece a wonder, मैं इस पीस को यानी कि इस चित्र को यानी कि कला के इस नमूने को मैं अद्भुत मानता हूँ। Fra Pandolfo's hands worked busily a day. Fra Pandolfo नामक चित्रकार ने पूरे एक दिन, एक दिन पूरे बैठ करके इसको बनाया, यानी पूरे दिन वो बिजी रहा बनाने में। तो फिरा का अर्थ है फ्रायर, फ्रायर, फ्रायर का मतलब होता है भिक्षुक। तो ये चित्रकार था, एक भिक्षुक था, तो उसने बनाया। फिर कह रहा है एंड there she stands, और इसका परिणाम स्वरूप वह चित्र जो है इस खड़ी हुई अवस्था में इस दीवार पे बना हुआ है। फिर वो, अ, फिर ड्यूक मैसेंजर से कहता है, will it please you sit and look at her, क्या आप कृपया बैठेंगे नहीं और बैठकर इस चित्र को देखिए। तो वह उस मैसेंजर को एक जगह बैठालता है और उसको चित्र को दिखाना चाहता है। तो देखिए अगले जो बताएगा अगले बात है, हालाँकि वो अपने चित्र का उस ड्यूक की जो ड्यूक की डचेस है उसके चित्र का प्रदर्शन कर रहा है। तो फिर वो कह रहा है I said, I said Fra Pandolfo by design. By design का मतलब जानबूझकर, मैंने जानबूझकर फ्रा पेंडोल्फ का नाम लिया। तो फ्रा पेंडोल्फ का नाम उसने जानबूझकर क्या लिया, उसके दो बातें हो सकती हैं। पहली बात कि फ्रा पेंडोल्फ माना हुआ चित्रकार था, माना हुआ चित्रकार था, तो माना हुआ चित्रकार होगा तो कोई अमीर व्यक्ति ही उसको बना पाएगा। तो कह रहा फ्रा पेंडोल्फ जैसे चित्रकार का मैंने नाम लिया है, तो यानी कि उस जैसे चित्रकार ने मेरे लिए चित्र बनाया, ये उसका घमंड भरी बात जो कह रहा है वो कर रहा है। और दूसरी बात ये हो सक-, हो सकती है कि फ्रा पेंडोल्फ जो है बहुत माना हुआ चित्रकार है, वो ऐसे चित्र बनाता है जिसकी उसकी चित्र का उसका चित्र जो है सजीव जैसा लगता है। अगले अगले पढ़ते हैं, for never read stranger like you that pictured countenance. तो काउंटेनेंस का मतलब होता है यहाँ पे चेहरा।
कह रहा है कभी भी तुम्हारे जैसे अजनबी ने, यानी बहुत सारे अजनबी या विजिटर्स आए थे, कभी भी विजिटर्स ने इस चेहरे को जो पिक्चर्ड काउंटेंस है, तस्वीरों का जो चेहरा है, आज तक किसी ने नहीं पढ़ा। The depth and passion of its earnest glance, earnest उसकी जो आँखों की तीव्र चमक है, उस तीव्र चमक की गहराई को, उस तीव्र भावना को बोला आज तक किसी ने नहीं पढ़ा। तो यहाँ कहना चाह रहा है कि मेरे अलावा, बट टू my self, मेरे अलावा मैंने किसी को भी इस चित्र का एनालिसिस करने की अनुमति नहीं दी, यानी किसी ने इसकी, इस चित्र को एनालिसिस नहीं किया। अगले बात, but my self they turn, सिवाय मेरे, दे टर्न माने दे का मतलब विजिटर्स आए, जितने भी विजिटर्स आए उन्होंने भी कभी इस चित्र का एनालिसिस नहीं किया। अगले पढ़ते हैं। फिर वो कह रहा है, ड्यूक कहता है, since none puts by the curtain I have drawn for you but I, मेरे सिवा जो इस चित्र पर लगा हुआ कर्टेन है उसको मेरे सिवा किसी ने नहीं हटाया, बल्कि आज मैंने तुम्हारे लिए खुद उसको हटाया है। And seemed as they would ask me if they darest, if they darest, यदि उन्होंने हिम्मत की, यानी यदि किसी भी व्यक्ति ने कभी हिम्मत की हो, किसी भी विजिटर ने कभी हिम्मत की हो या मुझसे पूछा हो, how such a glance came there, कि इस चित्र के चेहरे पर इतनी ग्लांस, इतनी चमक कैसे आई। यानी कि कह रहा है तुमसे पहले भी बहुत सारे विजिटर्स आए थे, उन्होंने किसी ने भी अगर उसके चेहरे की चमक की प्रसन्नता कैसे आई, इस पर उन्होंने हिम्मत करके प्रश्न पूछ लिया, तो उन्होंने भी पहले पूछा है, so not the first are you turn and ask the, तो कह रहा है तुम पहले व्यक्ति नहीं हो जिसने इस प्रकार का प्रश्न पूछा है। तो क्या मतलब, क्या कहना चाह रहा है कि मैसेंजर ने उस चित्र को देखा और उस चित्र को देख करके उसने टिप्पणी की कि सर ये जो चेहरे पर चमक आई है, ये चमकीला चेहरा है इस ड्यूक का, इतना सुंदर लग रहा है, इसमें प्रसन्नता के भाव दिख रहे हैं, ये किस कारण है? तो ड्यूक ऐसा कहता है कि तुम पहले व्यक्ति नहीं हो जिसने इस प्रकार का प्रश्न पूछा कि इस चेहरे पर चमक के भाव कैसे हैं, बल्कि और विजिटर्स ने भी पूछा था। फिर उसको बताते हुए कहता है कि इस चमक के कारण क्या है। तो यहाँ पर इस लाइन से या इस लाइन से वो उसको जवाब देता है। वो जवाब सुनिए।
ड्यूक से कहता है संबोधित करते हुए, सर, श्रीमान जी, कहता है श्रीमान जी, it was not her husband's presence only, कि उसके चेहरे पर जो खुशी के भाव आते हैं, उसके चेहरे पर जो मुस्कुराहट आ गई है, उसके चेहरे पर सौंदर्य की जो लालिमा आ गई है, कह रहा है it was not her husband's presence only, ऐसा नहीं था कि उसके हस्बैंड की यानी कि मेरी, खुद के बारे में बात कर रहा है, मेरी उपस्थिति के कारण हुआ हो, यानी कि वो मुझे देखकर उसके चेहरे पर चमक आ गई हो, केवल ऐसा नहीं है। कॉल्ड that spot, spot का मतलब होता है स्पॉट ऑफ जॉय, यानी कि गालों में गड्ढे पड़ना, डिम्पल पड़ना, यानी कि फ्लश आना जो है, फ्लश आ जाना। तो उसके चेहरे पर जो लालिमा आ गई, जॉय इनटू the duchess, आनंद की जो लालिमा आ गई चेहरे पर, वो ऐसा नहीं कि मेरी उपस्थिति के कारण हुई हो, उसके हस्बैंड की उपस्थिति के कारण हुई हो, बल्कि डचेस चीक, बल्कि शायद, कह रहा है शायद, परहैप्स, शायद फिरा पेंडोल्फ चांस टू से, तो फिरा पेंडोल्फ उसका चित्र बना रहा था, उसने कह दिया हो, उसने टिप्पणी कर दी हो उसकी सुंदरता पे, क्या कर, क्या कहा हो, हर मेंटल लैप्स, उसके जो राजसी, मेंटल का मतलब होता है लबादा पूरा, तो जो राजसी लबादा है उसका लैप्स मीन पल्लू, over my ladies wrist too much, मेरी लेडीज के कलाई पर बहुत ज़्यादा आ गया हो। तो उसने कह दिया, बोले मैडम आपका जो लबादा का जो पल्लू है, बोले आपकी कलाइयों को ज़्यादा आ गया है, बोले ये बात। और पेंट, या उसने ये कह दिया हो कि जो पेंट है, must never hope to reproduce the faint, कि उसका पेंट नेवर होप, उसके रंग से आशा नहीं की जाती, टू रिप्रोड्यूस उत्पन्न करे, the faint half plus, faint माने धुंधली, हाफ प्लस माने अर्ध चमक, आधी चमक, that dies along the throat, जो उसके गले पर और चेहरे पर समाप्त हो रही है। तो कह रहा है उसके चेहरे पर जो कम चमक है, बोले अगर वो बनाता है तो उसका चित्र जो है बहुत सुंदर नहीं बन पाएगा। तो यहाँ पर ये कहना चाह रहा है कि यदि आपके चेहरे पर और गले पर जो सौंदर्य की लालिमा है यदि इतनी ही हल्की रहेगी, यानी कि अर्ध जागृत रहेगी, हाफ फ्लश रहेगी, तो कह रहा है कलाकार आपके सौंदर्य के चित्र जो है पूरी तौर से नहीं बना पाएगा, बहुत अधिक सुंदर्य नहीं बना पाएगा, बहुत अधिक सुंदर नहीं बना पाएगा, इस सौंदर्य को पूरी तरह चित्रित नहीं कर पाएगा। ठीक, तो ये बातें किसने कही कही होंगी? वो कह रहा है फिर आप पेंडोल्फ ने कही होंगी। फिर कह रहा है ऐसी बातें, सच स्टफ का मतलब ऐसी बातें, वाज कर्स्टी, कर्सी मीन अपने सौंदर्य की वो प्रशंसा मानती थी, शी थॉट में मानती थी, तो वह ऐसी बातों को अपने सौंदर्य की प्रशंसा मान लिया करती थी, उसकी जो डचेस थी। And cause enough for calling up the spot of joy, और ये बात ने पर्याप्त कारण थी उसके चेहरे पर सौंदर्य की लालिमा आने के लिए। देखिए इन छोटी छोटी बातों से भी उसके चेहरे पर सौंदर्य की लालिमा आ जाती थी। मैंने ऐसी बातों को वो अपनी प्रशंसा समझती थी। समझ गए होंगे, यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको, ठीक। फिर कह रहा है she had a heart how shall I say, मैं क्या कहूँ कि उसका दिल ही कुछ ऐसा था, यानी कि उसका हृदय काफ़ी कोमल था। Too soon made glad, too easily impressed, वह आसानी से प्रसन्न हो जाती थी, उसको आसानी से खुश किया जा सकता था, यानी वह लोगों से आसानी से प्रभावित हो जाती थी। अगली बात कर रहा है, she liked whatever she looked and her looks went every, वह हर चीज़ को पसंद करती थी, whatever she looked on, जिस चीज़ को वो देख लिया करती थी, यानी जिस चीज़ को वो देखती थी वो हर चीज़ को पसंद करती कर लेती थी, यानी किसी भी चीज़ को वो ना नहीं करती थी। ऐसा ना था कि वो किसी को उसको कोई भी चीज़ ना पसंद हो, यानी कि बहुत ही सरल स्वभाव की थी। फिर कह रहा है हर लुक्स वेंट एवरीवेयर, और उसकी जो दृष्टि थी वो हर जगह पड़ती थी, यानी कि हर दिशा में उसकी नज़रें घूमती रहती थी। तो यहाँ तक आपको अर्थ समझ में आ गया होगा। अगले देखते हैं। फिर कह रहा है, फिर वो दोबारा ड्यूक को संबोधित करते हुए कहता है, मैसेंजर को, सॉरी उस मैसेंजर को संबोधित करते हुए ड्यूक कहता है, सर श्रीमान जी, इट वॉज ऑल वन, उसके लिए सभी कुछ समान था, यानी कि हर चीज़ उसके लिए समान थी। तो वह कुछ चीज़ों के उदाहरण दे रहा है। My favour at her breast, यहाँ पर कह रहा है my favour at her breast, यानी कि मेरा दिया गया उपहार उसके सीने के लिए, यानी कि उसके गले के लिए। तो उसके गले पर पहनने के लिए जो कि बख्श स्थल पर लटके शाही जेवर, एक उदाहरण हो गया वो जेवर। The dropping of the daylight of the west, दूसरा उदाहरण हो गया कि जो दिन छुपने पर, यानी कि पश्चिम में छिपते हुए सूरज की जो सुंदरता का दृश्य हो वो बात। The bouquet of cherries, cherries फल का गुच्छा।
Some official officious fool broke into the orchard her, जो कि जो मूर्ख है, देखिए ऑफिशियस फूल क्या होता है, फूल क्या होता है, देखिए हर पहले राजा महाराजा अपने दरबारों में मूर्ख रखा करते थे, हंसाने के लिए विदूषक रखा करते थे। तो वो विदूषक, यदि कोई विदूषक उसको ऑर्चर्ड से यानी कि फलों के बाग से उसके लिए चेरी का गुच्छा ला के देता था टहनियों समेत। ये तीसरा उदाहरण हो गया, तीसरा उदाहरण हो गया। The white mule she rode, वह सफ़ेद खच्चर जिसमें वो सवारी करती थी, हर टेरेंस, टेरेंस माने ढाल पर, तो उसको कोई अस्तबल का कर्मचारी उपलब्ध कराता था, वो कर्मचारी। ये चार बातें, ये चारों बातों के ऑल एंड ईच, सभी लोग वुड ड्रॉ फ्रॉम हर, उससे प्राप्त कर लेते थे, I like माने समान रूप से, द अप्रूविंग स्पीच, प्रशंसा भरी बातें। तो कहने का मतलब है, चाहे पहली बात, चाहे मैंने उसको शाही उपहार दिया हो, शाही जेवर दिया हो उसके बख्श स्थल पर पहनने के लिए, या पश्चिम में छिपते हुए सूरज की जो सुंदरता हो, या किसी विदूषक ने उसके लिए चेहरे का टहनी तोड़कर दी हो फलों समेत, या जो सफ़ेद खच्चर उसके सवारी के लिए किसी अस्तबल के कर्मचारी ने दिया हो, ये सारी बातें उसके लिए समान थी और वह सबके लिए अप्रूविंग स्पीच, प्रशंसा भरे बात कहती थी, यानी कि वो सबकी प्रशंसा करती थी। तो ऐसी बातें भाई सीधी सादी बात है, हस्बैंड को बुरी लगेंगी, और वो ड्यूक था तो ड्यूक के लिए भी वही व्यवहार और नौकरे नौकरों के लिए भी वही व्यवहार, तो उसके लिए ये एक अपमानजनक बात लगती थी। फिर वो आगे बताते हुए कहता है, क्या कहता है देखिए, तो कह रहा है और बिलस एट लीस्ट, और कम से कम ये सारी बातें उसके चेहरे पर, कम से कम उसके चेहरे पर लालिमा ला देती थी, खुशी की लालिमा ला देती थी। ठीक, अगली बात करते हैं। शी थैंक्ड मैन, भाई लोगों को धन्यवाद दिया करती थी, थैंक यू कहा करते थे। गुड, अच्छी बात है भाई, लोगों को धन्यवाद दिया करती थी, ये अच्छी बात है। व्हाट थैंक्ड समहाउ, लेकिन I know not, लेकिन जो उसको जो धन्यवाद दिया करती थी वो थैंक, उसका धन्यवाद देना किसी तरह से मुझको लगता था, उसको कह रहा है उसका धन्यवाद देना ड्यूक को जो है बुरा लगता था। कह रहा है हालांकि धन्यवाद देना अच्छी बात है, फिर भी किसी तरह से, किस तरह से बोला, कह रहा मैं नहीं जानता, I don't know, मुझे नहीं पता कि किस तरह मुझको बुरा लगता था। एज if, मानो कि She ranked my gift, उसने मेरे उपहार को, तो उसने क्या उपहार दिया था भाई, गले के लिए हार दिया था और जो जेवर दिए थे वो शाही जेवर, और फिर nine hundred years old name, 900 वर्ष पुराने उसके जो परिवार की गरिमा थी उसको विद एनीबडीज गिफ्ट, किसी के उपहार के सामने रख दिया था। यानी कि उसने अन्य तुच्छ से उपहार के लिए, तुच्छ उपहार की बात कर रहा है, किसी के उपहार को तुच्छ कह रहा है, तुच्छ उपहार के सामने उसके परिवार के, उसके खानदान के 900 वर्ष पुराने जो उपहार थे उसकी गरिमा को उसने धूल में मिला दिया, उसी रैंक में रख दिया, यानी कि निचली रैंक में रख दिया। अगले पढ़ते हैं, who would stoop to blame, कौन गिरेगा दोष देने के लिए। स्टूप का मतलब स्तर से गिरना, कौन अपने स्तर से गिरना चाहेगा। टू ब्लेम, उस पर दोष देने के लिए, दिस सॉर्ट ऑफ ट्रिफलिंग, ऐसी ऐसी तुच्छ प्रकार की बातों के लिए। तो कह रहा मैं उसको दोष देना नहीं चाहता, बोले मेरे जैसा व्यक्ति इन बातों को उस पर दोष दूं इसके लिए मैं गिरना नहीं चाहूँगा, ये तो एक गिरी हुई बात होगी। कह रहा इवन हैड यू स्किल, चाहे आप में बात करने की कला ही क्यों ना हो, चाहे आप बातूनी ही क्यों ना हो। तो बातूनी होने का मतलब ये है कि चाहे आप घुमा फिरा कर ही बात क्यों ना कह पाएँ, तब भी कोई भी व्यक्ति इस प्रकार का तुच्छ कार्य नहीं करेगा। कौन सा? शिकायत करने का या किसी पर दोषारोपण करने का। तो इसको और समझते हैं। कह रहा है even had you skill in speech, चाहे आप में बात करने की कला ही क्यों ना हो, चाहे आपको बात तोड़ मरोड़ कर बात करना क्यों ना चाहते हो, विच आई हैव नॉट, जो कि मेरे में है नहीं। कह रहा मैं तो सीधे स्पष्ट बात करता हूँ, मेरे पास बात करने की कला नहीं है। To make your will quite clear to such one and say this और दैट यू डिस्कस्ट मी, कि आप अपनी इच्छा को क्लियर क्लियर उसको बता दें और कहें, क्या कहें कि जस्ट दिस और that in you disgust me, कि तुम्हारा इस प्रकार का व्यवहार, तुम्हारा वैसा व्यवहार या इस प्रकार की बातें, उस प्रकार की बातें मुझको क्या करती हैं, डिस्गस्ट करती हैं, यानी कि मुझे परेशानी पैदा करती हैं, मेरी बेइज्जती करती हैं। तो ये वो कहना चाह रहा है। फिर वो आगे कहता है here you miss और there exceed the mark and if she let her husband herself be lessened so nor plainly set her bit. इस बात में पढ़ते हैं खैर, हर here you miss और देयर एक्सीड द रैंक। फिर वो आगे कहता है कि फिर भी मैं नहीं कहता कि तुमने Here you miss, कि तुमने ये बात जो है छोड़ दी, यानी कि तुमने ये बात की, आपकी इस बात में ये कमी है, या और there exceed the mark, और आपका ये व्यवहार स्तर के व्यवहार से जो है, स्तर के व्यवहार की जो सीमा है उससे आगे निकल गया है। तो यहाँ पर इन सब लाइनों का अर्थ ये कभी, सॉरी, ड्यूक ये कहना चाह रहा है कि ड्यूक अपनी डचेस से ये बातें नहीं कह पाता है, यानी कि वो उससे ये सारी बातें खुलकर नहीं कह पाता है। अगले देखते हैं, फिर कह रहा है अगर आप उसको कह भी दो, चलो मान लिया वो आपने ये बातें कह दी उससे, अपनी डचेस से ये बातें कह भी दी, तो क्या होगा। फिर कह रहा है and if she let herself be lesson, यदि मान लो वह मेरी बात को या मेरे निर्देशों को मान भी ले, यानी मेरी बातों से सहमत हो भी जाए, nor plainly set her wits to yours, फिर भी फॉरसूथ माने विश्वास कीजिए, फॉरसूथ माने विश्वास कीजिए कि वह स्पष्ट रूप से अपनी बात को उचित ठहराने का प्रयास करेगी, यानी कि आपकी, आपकी बातों में अपनी बिट्स को, अपनी बुद्धि को जरूर मिलाएगी, यानी कि आपकी बातों में अपना तर्क जरूर देगी, यानी कि स्पष्ट रूप से वो आपकी बातों को नहीं मानेगी, हालाँकि वो सहमत हो जाए फिर भी। फिर अगले कह रहा है एंड मेड एक्सक्यूज, और बहाने बनाएगी, even then would be some stooping, चाहे even then would be some stooping I choose never to stop. तो कह रहा है कि वो बहाने मिलाएगी, तो कह रहा है इस प्रकार की बातों में भी सम स्टूपिंग, मेरी अवमानना तो होगी, यानी कि वो मेरी बात मान भी लेगी और अपनी बात को स्पष्ट भी ठहराएगी, जायज भी ठहराएगी। तो कह रहा है इन बातों को मान भी ले और ना भी माने, यानी कुल मिला के कि घुमाव फिराव की जो बातें की बात कर रहा है वो करेगी। तो कह रहा है इन सब बातों में, यानी कि इन सब बातों में जो उसने बताई है, मेरी कुछ अवमानना तो होगी, मेरी स्टूपिंग तो होगी। एंड आई चूज, फिर वो कह रहा है I choose never to stop, तो स्टूप, तो मैं अपनी अवमानना तो कराना नहीं चाहूँगा। फिर अगले बता रहा है, फिर उसको संबोधित करते हुए कहता है ओ सर, अरे श्रीमान जी, शी स्माइल्ड नो डाउट, निसंदेह वो मुस्कुराती थी। When ever I passed, भाई ड्यूक ने भाई उसने मैसेंजर ने कहा होगा, बोले श्रीमान जी क्या वो आपको देखकर प्रसन्न नहीं होती थी, क्या आपको देखकर मुस्कुराती नहीं थी, क्या आपकी तरफ जैसे मुस्कुराहट वाला चेहरा बता रहा है, क्या वो आपकी तरफ नहीं मुस्कुराती थी? तो ड्यूक कहा कह रहा है कि यो अरे श्रीमान जी, she smile no doubt whenever I pass her, जब मैं उसके पास से गुजरता था तो निसंदेह वह मुझको देखकर मुस्कुराती थी। तो कह रहा ऐसा नहीं है, but who passed without much be the much the same smile, लेकिन दूसरा व्यक्ति भी, अन्य विजिटर भी उसके पास से गुजरता था तो उसके साथ भी, उसके साथ भी वो मुस्कुराती थी, यानी वो सबके साथ मुस्कुराती थी। कहने का मतलब था सभी के साथ वो समान व्यवहार करती थी। दिस ग्रू, और उसकी मुस्कुराहट जो थी वो ग्रू हो गई, माने दिन पर दिन बढ़ती गई, लोगों के प्रति उसकी मुस्कुराहट बढ़ती गई। तो क्या करा है, फिर कह रहा है I gave command then all smile stop to, तब मैंने उसको कमांड दी, यानी अपने लोगों को आदेश दिया, then all smile stop together, तो उसकी जो मुस्कुराहट थी वो हमेशा हमेशा के लिए रुक गई, यानी कि उसने अपने नौकरों से कमांड दे करके उसका कत्ल करवा दिया। तो यही जो लाइन है, जो फाइव वर्ड्स है, इसको ही जो क्रिटिक ऊपर पढ़ा था हमने डब्ल्यू एल फेल्प्स, उन्होंने इसको क्या कहा है, ट्रेजेडी इन फाइव वर्ड्स। ठीक, there she stands as if alive, और वहाँ पर वो उसकी तस्वीर खड़ी हुई है मानो कि वो सजीव हो। अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ तक उसने अपनी जो है उसको चित्र को डिस्क्राइब कर दिया। फिर वो मैसेंजर से कहता है will you please, will you please rise, क्या तुम उठेंगे, उठोगे? देखिए बहुत देर से बैठा हुआ, अब उसको उठने को कहता है, फिर श्रीमान जी आप उठिए, we will meet the company below, तो नीचे कुछ विजिटर आए हुए हैं, उनसे हम नीचे लोगों की कंपनी में मिलते हैं। तो उसे उठने को कहता है चलो नीचे चलते हैं, नीचे कुछ लोग आए हैं उनसे मिलते हैं। देन तब आई रिपीट, कह रहा है मैं दोहरा दे रहा हूँ, तो उसने पहले बात की होगी, उस बात को दोहरा रहा है, कह रहा है the count of your master known munificence, तो म्यूनिफिसेंस का मतलब यहाँ पर है दरिया दिल। क्या है? दरिया दिल। दरिया दिल का अर्थ होता है दानशील व्यक्ति। कह रहा तुम्हारा जो मालिक है वो अपनी दरिया दिली के लिए फेमस है। तो कह रहा है आपके the count of your master's munificence, आपके मास्टर की दरिया दिली इज एम्पल वारंट, पर्याप्त गारंटी है, that no just नो जस्ट प्रीटेंस, कि वो जो हमारी मांग है ऑफ माइन, यहाँ पर क्या है मांग, ऑफ माइन मेरी, for dowry will be disallowed, देखिए समाप्त नहीं होगी। तो कह रहा है आपका जो काउंट है, जो आपके सामंत आपके मालिक हैं, वो अपनी दरिया दिली के फेमस हैं और उनकी दरिया दिली इस बात की गारंटी है कि मैंने जो डायरी की मांग की है, जो दहेज की मांग की है, वो उसके लिए मना नहीं किया जाएगा। Though his fair daughter self at as I avowed, जैसा कि उस, जैसा कि मैंने एबोडिड माने वादा किया है, कि जैसा कि मैंने वादा किया है कि मैं उनकी पुत्री का हाथ, हिज फेयर डॉटर सेल्फ, उनकी पुत्री का हाथ स्वीकारूंगा, उनकी पुत्री का हाथ मांगूंगा, यानी कि उनकी पुत्री से मैंने विवाह करने का वादा किया है। As starting is my object, जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि यही मेरा उद्देश्य है, इनकी उनकी पुत्री से शादी करना मेरा उद्देश्य है। तो नेचुरल है कि आपके जो दरिया दिल मालिक हैं तो उनकी दरिया दिली इस बात का प्रमाण है कि वो मेरे दहेज के प्रस्ताव को मना नहीं करेंगे। फिर कहता है, फिर वो नीचे उतर कर आने की कोशिश करते हैं। तो जो यहाँ से अगले बढ़ते हैं, यहाँ से अगले, तो जो मैसेंजर है वो रास्ते से हट जाता है और इनके लिए ड्यूक के लिए रास्ता देता है। तो ड्यूक कहता है नहीं नहीं नहीं, we will go together down sir, श्रीमान जी हम दोनों लोग एक साथ नीचे चलेंगे, बराबर बराबर में। फिर वो नीचे नोटिस नेपच्यून, जीने के पास, सीढ़ियों के पास बने हुए एक मूर्ति की ओर इशारा करते हुए कहता है नोटिस नेपच्यून, इस नेपच्यून पर ध्यान दीजिए। नेपच्यून समुद्र का एक देवता है, तो कह रहा है इस समुद्र के देवता पर ध्यान दीजिए। दो टेमिंग द सी हॉर्स, जो कि समुद्री रूपी घोड़े पर बैठा हुआ है। दो थॉट आर रेयरिटी, वास्तव में ये एक दुर्लभ नमूना है। विच क्लॉज ऑफ इंसब्रुक, तो इंसब्रुक के एक क्लॉज नामक मूर्तिकार ने इसको बनाया था। Cast in bronze for me, यानी कि कांसे की मूर्ति को मेरे पास इस मूर्ति रूप में उसने कांसे से इस मूर्ति को मेरे लिए बना के दिया था। तो इस नेपच्यून नामक मूर्ति की वो प्रशंसा करते हुए कहता है, यानी कि वो हर बात में अपनी जो है बढ़ाई करते हुए कहता है, अपनी शेखी भगाते हुए कहता है। तो ये था इस पोइम का लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन। उम्मीद कर रहे हैं आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को और लाइक करें। Thank you, all the best.